लाशों को सीडिया बना तर ऊपर चड़ता गया बिना किसी को जाने समझे उनका दिल जी इतना डिफिकल्ट है पर नौट इपॉसिबल मैं कभी किसी से मिलने से पहले हलो दोस्तो मैं हूँ प्रकाज विश्यकरमा स्वागत है आप सभी का बॉलिगराट इस्ट्डियोज में साहो तो की हमारे कहानी में साहो वाजी सिती के अंडर वर्ल्ड में आये तुफान और अमरिता पर हुए लगातार अटैक से परेशान होकर खुद अंडर वर्ल्ड में ओफिशली कदम रखता है और चैलेंज करता है जो भी उसकी जगा लेना चाहे वो सामने आये और उससे यह जंग जीत लेकिन अमरिता जो की एक पुलीस ओफिसर है वो साहो की इस बात से सहमत नहीं होती है साहो desperately कहता है अमरिता मेरी बात समझो अगर मैं ये कतम ना उठाता तो मेरे आस पास के लोग और तुम हमेशा खत्रे में रहते हाँ जैसे तुम्हारे माफिया बनने से तो मैं सेफ हो गई हूँ न तो साहो धीरे से कहता है मोटी तो यही है अमरिता उसे गुसे में घूरती है और कहती है तुम समझ नहीं रहे हो मेरी ड्यूटी है अंडरवर्ड के लोगो को पकड़ना और अगर तुम जाकर उनके किंग बन जाओगे तो ऐसी कोई सिचूशन आई जहां तुम्हें अरेस्ट करने की नौबत आई तो मैं कैसे क्या करूंगी अमरिता एक सांस में सारी बात कह देती है जिसके साहो को भी चिंता है लेकिन फिर भी एक समाइल के साथ वो अमरिता को कहता है तो अमरिता कहती है और अगर आई तो Mr. Roy इस पुलिस ऑफिसर से बचना मुश्किल ही नहीं नामुम्किन होगा साहो अमरिता की फनी नकल पर मुश्कुराता है लेकिन वो समाइल अचानक चली जाती है जब अमरिता कहती है मुझे लगता है कि कुछ वक्त के लिए हमें थोड़ा डिस्टेंस बना कर रखना होगा हम दोनों एक दूसरे को जानते हैं लेकिन डिपार्टमेंट इस बात को नहीं मानेगा कि एक आफिसर और माफिया साथ हैं और दोनों इस केस में साथ में इंवाल्व नहीं है अमिर्टा और साहो दोनों अलग-अलग रास्ते पकड़ लेते हैं साहो डेविड की हेल्थ से सारे छोटे-मोटे स्मगलर्स की लिस्ट निकलवाता है और सब को एक पामाहुस पर बुलाता है साहो और डेविड दोनों वहां पहुंचते हैं लेकिन तकरीबन 25 स्मगलर्स में से सिर्फ 5 या 6 ही वहां मौझूद होते हैं साहो उनसे ही बुस्ताज करता है लेकिन उसे वही सेम जवाब मिलता है जो हैट स्मगलर रोकी ने दिये थे साहो उन सब को वार्निंग देता है कि अगर उन्होंने ड्रग्स illegally स्मगल किये वो भी किसी और कहने पर तो साहो उन्हें जीने लायक नहीं चोड़ेगा फिर वो सारे डर जाते हैं और वहां से चले जाते हैं लेकिन तभी वहां पर बहुत सारे मास्क पहने हुए लोग बाइक्स पर शोर मचाते हुए आते हैं उनके हातों में चेंज, बैट्स और बेजबॉल बैट्स लेकर आते हैं और इस बीच अचानक कोई साहो पर अटाक करता है साहो और डेविड उन सब से लड़ते हैं कहीं से चाको कहीं से बैट्स तो कहीं से चेंज से अटाक होता है उपर से कई गुंडे उन पर एक साथ अटाक कर रहे थे और तब अचानक साहो को कमर की एक साइड में बड़ा तेज दर्द होता है जैसे किसे ने चाको मा रहा हो साहो नीची देखता है कि कोई अब उस चाको को ट् dudist कर रहा साहो दर्द में चिलाता है और उस हाथ को पकड़ कर दूर करने की कोशिश करता है और जब उसकी आँखे attacker से मिलती है तो वो पैचान जाता है कि वो कौन है साहू मुश्किल से उसे धक्का देकर पीछे हटाता है और कहता है सामने आही गया है तो सामना भी कर ले कब तक कायरो की तरह मोच पता रहेगा तो वो अटाकर चाको को फैंक कर स्टॉप बोल कर सब को रोख देता है और फिर अपना मास हटाता है डेविड अपने सामने साहो के सेकरेटरी अलोग को देखकर चौक जाता है लेकिन अब अलोग के चेहरे पर इनोसेंस की जगा एविलनेस साफ मेजर आ रहे हैं तो दोस्तो आज के लिए इस वीडियो का यहें पर करते हैं अंत झाल झाल